हेलो गाइस, मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं ModxTech. स्वागत है दोस्तों आप सभी का indian pc setups के एपिसोड नंबर 63 के अंदर। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कुछ आप ही लोगों के भेजे यार budget category PC setups. So guys video को एंड तक देखते रहना, काफी ज्यादा मजा आने वाला है। और आप में से अगर किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो यार फटाफट से कर लो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हमको जैसी बढ़िया बढ़िया पीसी रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल के ऊपर डालते रहते हैं। सो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें एंड साथ ही उस बेल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर से दबा देना, दबा के ऑल के ऊपर कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। इससे पहले कि हम लोग सेटअप्स की तरफ बढ़े, आपको बता देते हैं अगर आप अपने लिए काफी बढ़िया प्राइसेस के ऊपर Windows 10 या फिर 11 Pro की कीज को बाय करना चाहते हो, चाहे ओईएम की चाहिए हो या फिर रिटेल की चाहिए हो, तो आप जा सकते हो Grabkeys dot in website के ऊपर। यहां पर आपको भाई एकदम 100% जेन्युइन ओईएम की एंड रिटेल कीज देखने को मिल जाती है। Windows 10 की चाहिए या फिर 11 की चाहिए हो, या फिर अगर आपको एमएस ऑफिस की की बाय करनी हो तो वो भी आप इस जाकर के इस वेबसाइट से बाय कर सकते हो। इस वेबसाइट के लिंक नीचे दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। बहुत बढ़िया प्राइसेस के ऊपर यहां पर कीज आपको मिल जाती है। और साथ ही साथ अगर आप अपने लिए पीसी बाय करना चाहते हो तो आप जा सकते हैं ModxComputers dot com website के ऊपर। यहां पर आपको Custom PC का ऑप्शन मिल जाता है, प्रीबिल्ड पीसी का ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने हिसाब से यहां पर जो प्रीबिल्ड पीसी भी चूज करके बाय कर सकते हो या फिर अपने हिसाब से आप यहां पर पीसी को कस्टमाइज करके यहां से डायरेक्टली ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। यहां पर आपको यहां पर पीसी कंपोनेंट्स भी देखने को मिल जाते हैं। अगर कोई सिंगल कंपोनेंट आपको चाहिए तो वो भी आप जाकर के इस वेबसाइट से बाय कर सकते हो। सबसे अच्छी बात ModxComputers dot com website के बारे में यह है कि यहां पर आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे प्राइसेस के ऊपर पीसी मिल जाते हैं। साथ ही साथ आपको यहां पर आफ्टर सेल सपोर्ट भी बहुत ज्यादा अच्छा मिलता है। सो डेफिनेटली आपको अगर पीसी बाय करना हो सो ModxComputers dot com को वेबसाइट को जरूर चेकआउट करना, नीचे लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। और हाँ, इनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिसपे ये काफी सारे अपने कस्टमर्स के pc build को शोकेस करते रहते हैं, तो आप उसको भी जाके चेकआउट कर सकते हो। उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं, बात करते हैं हमारे सबसे पहली एंट्री के बारे में। तो ये हमको भेजी है हितेश जी ने, जो कि 20 साल के रहने वाले हैं मध्य प्रदेश के, एंड ये एक स्टूडेंट है। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर उन्होंने एक काफ़ी कॉम्पैक्ट सी जगह है, मतलब लेफ्ट साइड भी वॉल है, राइट साइड भी वॉल है, उसके बीच में मतलब काफ़ी कम सी जगह है, वहाँ पर इन्होंने अपना सेटअप यहाँ पर बना रखा है। एंड देख सकते हो जो इनका मॉनिटर है वो इन्होंने यहाँ पर वॉल माउंट कर रखा है, जो कि यार एक्चुअली में यहाँ पर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बाकी बा, बात करेंगे यार इनके सेटअप के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इनके पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से core i five ten four hundred F processor, जो कि आई फाइव की टेंथ जनरेशन वाला प्रोसेसर है। रैम टोटल यहाँ पर जो है सिक्सटीन जीबी की सिंगल स्टिक यूज कर रहे हैं। कॉर्सेर की Vengeance L P X thirty two hundred megahertz के ऊपर क्लॉक्ड है ये। ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं एसूस की तरफ से G T X ten sixty. Exactly इन्होंने बताया नहीं कि तीन जीबी वाला मॉडल यूज कर रहे हैं या फिर छह जीबी वाला यूज कर रहे हैं। बाकी कैबिनेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से फाइव इलेवन एम टी। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एसर का nitro V G two forty Y S, जो कि ten eighty P one sixty five hertz वाला मॉनिटर है। ट्वेंटी फोर इंचेस के स्क्रीन साइज के साथ में यहाँ पर आ जाता है एंड वॉल माउंट कर रखा है, काफी बढ़िया लग रहा है देखने में। बाकी कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं एचपी की तरफ से उनका एक मैकेनिकल Gaming कीबोर्ड, माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं रेड गियर का ए फिफ्टीन। बात करें हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम चाहे हम लोग बात करें इनकी डेस्क के ऊपर या फिर बात कर लें इनकी कैबिनेट के अंदर, यहाँ पर जो इन्होंने काफी ज्यादा बढ़िया यहाँ पर कर रखा है। स्पेशली कैबिनेट ये जो डेस्क है इसके ऊपर आप लोग अगर यहाँ पर देखोगे तो वायर्स को इन्होंने जो है यहाँ पर अपने माउस पैड के नीचे से यहाँ पर लेकर के गए हैं, तो बिल्कुल भी यहाँ पर वायर्स तो भाई बिल्कुल भी नहीं दिखती। बहुत अच्छा केबल मैनेजमेंट इन्होंने यहाँ पर कर रखा है। और मॉनिटर को भी क्योंकि वॉल माउंट यहाँ पर कर दिया है तो उसके पीछे से जितनी भी वायर्स थी वो ये अपने मॉनिटर के पीछे की साइड से वॉल के थ्रू ले गए हैं। तो भाई काफ़ी सही लग रहा है अब देखने में सेटअप। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यहाँ पर यूज़ करते हैं gaming करने के लिए, साथ ही साथ यहाँ पर EDITING करने के लिए, और ज़्यादातर तो इसके ऊपर बता रहे हैं कि मूवीज़ देखते हैं या फिर थोड़ा बहुत स्टडी वगैरह कर लेते हैं अपने पीसी के ऊपर। तो देखो उस हिसाब से जो इनकी परफॉर्मेंस है वो इनको यहाँ पर जो है काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर मिल जाती होगी। टेन फोर हंड्रेड एफ प्रोसेसर छः कोर बारह थ्रेड्स के साथ में आता यहाँ पर आ जाता है, काफ़ी डिसेंट सीपीयू है। बाकी उसके साथ में इन्होंने यहाँ पर ten sixty graphics card pair कर रखा है। आप इसकी परफॉर्मेंस को अगर कंपेयर करना चाहते हो तो आप G T X sixteen fifty super के आसपास जो है इसकी परफॉर्मेंस को यहाँ पर मान सकते हो। तो टेन एटी पी लेवल की अगर आप मीडियम सेटिंग्स पर अगर gaming करोगे तो आज भी जो है ये इनको सिक्सटी एफ पी एस जैसी gaming जो है इनको यहाँ पर ये करा देता होगा। और बाकी रही बात EDITING के बारे में, तो अच्छी खासी EDITING भी जो है इनका सिस्टम इनको यहाँ पर करा देता होगा। टेन एटी पी लेवल तक की वीडियोस को एडिट करने में कोई भी दिक्कत इनको यहाँ पर नहीं आती होगी। सो परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग तो इनको काफी सही परफॉर्मेंस इनका पीसी दे देता होगा। बाकी बात करें अब कुछ सजेशंस के बारे में, तो देखो भाई एज सच आपके स्पेक्स के रिगार्डिंग तो यहाँ पर कोई भी सजेशन नहीं है, क्योंकि आप जो ऑलरेडी यहाँ पर पीसी यूज कर रहे हो उसकी जो स्पेक्स है, जो आप पेरिफेरल्स यहाँ पर यूज कर रहे हो काफी बढ़िया यहाँ पर यूज कर रहे हो, ऐसे ही यूज करते रहो, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर मिल जाती होगी। बस खाली यहाँ पर जो है आपकी वॉल हो गई या फिर आपकी टेबल हो गई, अगर इसको थोड़ा सा और यहाँ पर अगर आप नीट एंड क्लीन अगर कर पाओ, थोड़ा सा you know वॉल को अगर दोबारा से एक बार पेंट करने का अगर आप थोड़ा सोचो तो अच्छा रहेगा, है ना, थोड़ी सी गंदी हो रही है वॉल, तो इस चीज़ को अगर थोड़ा सा मेंटेन कर सकते हो अपनी सराउंडिंग्स को तो वो एक बार ज़रूर करके देखना। और थोड़ा सा आरजीबी का टचअप देने के लिए आप क्या कर सकते हो कि अपना जो मॉनिटर है उसके पीछे आपने जैसे यहाँ पर वॉल माउंट भी कर रखा है तो वो काफ़ी वो चीज़ जो है एक्चुअली में काफ़ी बढ़िया लगेगी। आप इसके पीछे यहाँ पर एलईडी स्ट्रिप्स आती हैं, आप उसका यहाँ पर जो है यूज़ कर सकते हो। आरजीबी एलईडी स्ट्रिप्स आती है, आप उसका यूज़ करना काफ़ी बढ़िया लगेगा। और साथ ही साथ जो आपकी वॉल है वो थोड़ी यहाँ पर जो खाली खाली सी भी अगर यहाँ पर कुछ लगा सकते हो देन वो चीज़ भी आपकी जो सेटअप है उसका ओवरऑल लुक्स को काफ़ी एनहेंस करेगा। बाकी यही था पूरा सेटअप हमारे हितेश भाई का। थैंक यू सो मच अपने सेटअप यहाँ पर भेजने के लिए। अब चलिए इस बढ़ते आगे एंड बात करते हैं हमारे अगली एंट्री के बारे में। तो ये हमको भेजी है निखिल दास जी ने, जो कि सत्रह साल के रहने वाले हैं आसाम के एंड ये एक स्टूडेंट है। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यार कितना कमाल का सेटअप इन्होंने यहाँ पर बना रखा है। देख सकते हो इन्होंने अपने मॉनिटर के ऊपर यहाँ पर वॉल पे जो यहाँ पर इन्होंने पैटर्न बनाया है। देखो ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ, नैनो लीफ की ना लाइंस वाली लाइट आती है, तो इन्होंने कुछ कुछ उसी को यहाँ पर बनाने की कोशिश करी है। जैसे कि नैनो लीफ के आपने हेक्सागन देखे होंगे, ट्राइंगल्स देखे होंगे, तो उनकी लाइंस भी आती है, तो उन्होंने उसी की तरह यहाँ पर बनाने की कोशिश करी है। बेसिकली इन्होंने मेरे हिसाब से एलईडी स्ट्रिप्स का यहाँ पर यूज़ करा है इस चीज़ को यहाँ पर बनाने के लिए। तो काफ़ी कमाल का लुक जो है इनके सेटअप से यहाँ पर ओवरऑल निकल करके आ जाता है, मतलब फुल आरजीबी के नशे हो जाते हैं यहाँ पर। एंड अब गाइस बात कर लेते हैं इनके सेटअप के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफी डिसेंट साइज की डेस्क है जिसके ऊपर उन्होंने अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है। बेसिकली दो डेस्क को इन्होंने एक साथ मिला करके बना रखा है, कीबोर्ड माउस मॉनिटर जो है वो साइड में है एंड बाकी पीसी एक दूसरी डेस्क के ऊपर उन्होंने साइड में यहाँ पर रखा हुआ है। अब एक काम करते हैं, बात कर लेते हैं सबसे पहले इनकी पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एएमडी की तरफ से ryzen 5 3500 processor, रैम ये जो है यहाँ पर टोटल आठ जीबी की सिंगल स्टिक यूज कर रहे हैं कॉर्सेर की तरफ से उनकी वेंजेंस 2400 मेगाहर्ट्ज के ऊपर जो कि क्लॉक्ड है। बाकी ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं G T seven ten and cabinet यहाँ पर यूज कर रहे हैं चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से M X four R G B. बाकी पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं Acer Nitro V G two forty Y S, again ten eighty P one sixty five hertz twenty four inches के स्क्रीन साइज के साथ में यहाँ पर ये आ जाता है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं नेक्सट्रॉन का Sargent N X T six one two, mouse इनके पास लॉजिटेक का जी फोर ओ टू, हेडसेट इनके पास रेड गियर के कॉस्मो सेवन पॉइंट वन एंड बाकी स्पीकर के लिए मॉनिटर के जो इनबिल्ट स्पीकर है उसको यहाँ पर यूज कर रहे हैं। बात करें यहाँ पर हम लोग मेंटेनेंस के बारे में तो चाहे केबल मैनेजमेंट के बारे में बात करें या फिर नीट एंड क्लीननेस के बारे में, तो इनकी डेस्क के ऊपर तो इन्होंने यहाँ पर जो काफी ठीक ठाक काम डिसेंट यहाँ पर काम कर रखा है। और वहीं अगर हम लोग इनके पीसी के अंदर भी बात करें तो यहाँ पर भी काफी ठीक ठाक इन्होंने यहाँ पर कर रखा है। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी एंड अपने सेटअप को यहाँ पर यूज़ करते हैं gaming करने के लिए, साथ ही साथ EDITING करने के लिए। एंड ये मोस्टली अगर gaming करते भी हैं तो इसके ऊपर ये वैलोरेंट खेलते हैं। अब देखो वैलोरेंट एक ऐसा गेम है जो कि यार जी टी सेवन टेन के ऊपर भी आराम से चल जाता होगा, ठीक ठाक एफ पी एस इनको यहाँ पर एटलीस्ट सिक्सटी तो भाई निकाल के दे ही देता होगा। तो डिसेंट इनको परफॉर्मेंस वैलोरेंट के अंदर तो यहाँ पर मिली जाती होगी, चाहे सी एस गो खेल रहे होंगे या फिर वैलोरेंट खेल रहे होंगे, क्योंकि जी टी सेवन टेन भाई बस यही खिलाने के लायक है, इससे ऊपर तो भाई कुछ भी नहीं है। और बाकी इन्होंने बताया कि अपने ग्राफिक्स कार्ड को यहाँ पर अभी अपग्रेड करेंगे, क्योंकि अभी जो प्राइजेस हाई थी, मतलब ये सेटअप इनका थोड़ा सा पहले आया था कुछ महीनों पहले, तो तब भाई प्राइजेस इंसेनली हाई थी। एंड ये बता रहे हैं कि जब प्राइस थोड़ी फॉल होगी तो ये इसके अंदर जो है एक अच्छा जीपीयू पेयर करेंगे अपने पीसी के अंदर। बाकी अब तो प्राइस डाउन आई गई है, सो मोस्ट प्रोबेबली अब ये कर ही लेंगे। तो परफॉर्मेंस इनको gaming के अंदर जो है वो यहाँ पर डिसेंट मिल जाती होगी। और EDITING के बारे में बात करें तो टेन एटी पी लेवल तक की वीडियो EDITING ये बड़े आराम से अपने सिस्टम के ऊपर यहाँ पर कर लेते होंगे। बाकी एज सच यहाँ पर अगर हम लोग कुछ सजेशन के बारे में बात करें तो देखो आपके चाहे पीसी के बारे में बात करें या फिर आपके पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो पेरिफेरल्स के अंदर तो यहाँ पर आपको कुछ भी अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है, बस खाली हाँ पीसी के अंदर देख लेना। अगर रैम थोड़ी अच्छी फ्रिक्वेंसी की यहाँ पर अगर लगा पाओ, जैसे आपने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही सस्ती वाली लगा ली, मतलब आठ जी बी की चौबीस सौ मेगाहर्ट्ज़, एटलीस्ट बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ हो, सोलह जी बी करके देखना उसको, तो परफॉर्मेंस में आपको डेफिनेटली यहाँ पर अपलिफ्ट देखने को मिलेगा। और जीपीयू को तो आप कह ही रहे हो कि आप यहाँ पर अपग्रेड कर ही लोगे। तो बस यार यही कुछ सजेशन थे। बाकी लुक्स वाइज तो सेटअप काफ़ी कमाल का है, जो नैनो लीफ का आपने यहाँ पर बनाने की कोशिश करी काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा था। Thank you so much Nikhil Das ji अपना सेटअप भेजने के लिए। बात करें इस हमारे अगले सेटअप के बारे में तो ये हमको भेजा है मोइन खत्री जी ने, जो कि सत्रह साल के रहने वाले हैं गुजरात के एंड ये एक स्टूडेंट हैं। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक थोड़ी सी छोटी साइज की डेस्क है जिसके ऊपर उन्होंने अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है रूम के कॉर्नर में। एंड ठीक ठाक स्पेस, मतलब वैसे बहुत ज़्यादा तो नहीं मिलती है, थोड़ी कॉम्पैक्ट साइज की ही डेस्क है।
पर इन्होंने पूरा ही सेटअप बस कैसे भी करके अपना इस डेस्क के ऊपर यहाँ पर इन्होंने बना दिया है। वैसे अब माउस चलाने की जगह थोड़ी कम मिल रही है, बट खैर इन चीज़ों के बारे में आगे चल के बात करेंगे। बाकी अब बात कर लेते हैं इनके पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एएमडी की तरफ से Ryzen three thirty one hundred processor, RAM total जो है यहाँ पर सिक्सटीन जीबी यूज कर रहे हैं, आठ आठ जीबी की दो स्टिक्स जो कि थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं गैलेक्स की तरफ से G T X sixteen fifty super and cabinet यहाँ पर यूज कर रहे हैं एंटेक की तरफ से N X three one zero. Peripherals के बारे में बात करेंगे तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एलजी का twenty two M K six hundred M जो कि ten eighty P I P S panel के साथ में आने वाला सेवेंटी फाइव हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला gaming मॉनिटर है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं रेड गियर का ग्रिम कीबोर्ड, माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं रेड गियर का A twenty gaming mouse and speaker है इनके पास यू मैक्स के। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यहाँ पर यूज करते हैं मेनली रिकॉर्डिंग करने के लिए गेम प्लेस की, साथ ही साथ ये उसको फिर देन यहाँ पर यूट्यूब पे भी अपलोड करते हैं। तो देखो भाई उस हिसाब से जो इनको परफॉर्मेंस है यहाँ पर gaming में, जैसे टेन एटी पी लेवल तक की gaming जो इनका पीसी है वो इनको यहाँ पर जो काफी बढ़िया करा देता होगा, सिक्सटीन फिफ्टी सुपर थर्टी वन हंड्रेड। तो भाई ten eighty P medium to high settings की जो gaming है वो इनका ग्राफिक्स कार्ड इनको यहाँ पर करानी केपेबल है एंड ये आराम से उनको रिकॉर्ड भी कर लेते होंगे, देन फर्दर जैसे ही एडिट करके देन बाद में यहाँ पर यूट्यूब पे पोस्ट करते हैं। तो अच्छी खासी डिसेंट परफॉर्मेंस इनको यहाँ पर मिल जाती होगी। बात करें यहाँ पर हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम चाहे अगर हम लोग बात करें इनकी डेस्क के ऊपर या फिर इनके पीसी के अंदर काफी बढ़िया कर रखा है। वैसे भी यहाँ पर बस दो ही वायर्स हमें देखने को मिलती है कि कीबोर्ड के एंड एक माउस की डेस्क के ऊपर एंड कैबिनेट के अंदर तो इन्होंने यहाँ पर जो है काम अपना काफी अच्छा खासा यहाँ पर कर रखा है। बाकी सजेशंस के बारे में बात करें तो देखो भाई एज सच आपके पीसी स्पेक्स एंड आपकी पेरिफेरल्स इसके रिगार्डिंग तो यहाँ पर कोई भी सजेशन नहीं है। ऑलरेडी जो आप चीजें यहाँ पर यूज कर रहे हो वो काफी बढ़िया है स्पेक्स वाइज, कुछ भी यहाँ पर आपको अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। बस खाली यहाँ पर थोड़ा सा अगर टेबल में थोड़ा और अच्छा सा इन्वेस्ट कर सको, एक अच्छी बड़ी साइज की डेस्क ले सको तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया रहेगी, क्योंकि यहाँ पर ना अभी आपको थोड़ा सा माउस वगैरह यूज़ करने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम डेफिनेटली यार आती होगी, क्योंकि भैया पीसी भी तो ऊपर रखना है, उसके अंदर आरजीबी भी तो है तो उसको भी तो दिखाना है, एंड वैसे भी हम डेस्कटॉप कहते हैं तो उसको डेस्क के ऊपर रखना होता है, समझ रहे हो ना। तो बाकी और आरजीबी भी है तो भैया वो भी तो दिखानी है, तो इसलिए नीचे तो रखेंगे नहीं पीसी को। तो अगर थोड़ी सी और बड़े साइज की अगर डेस्क ले सको इन फ्यूचर देन वो चीज़ काफ़ी बढ़िया रहेगी। तो बस यार यही था सेटअप हमारे मोइन खत्री भाई का। थैंक यू सो मच अपना सेटअप भेजने के लिए। अब चलिए इस बढ़ते आगे एंड बात करते हैं हमारे अगली एंट्री के बारे में। तो ये हमको भेजी है कार्तिक विश्वास जी ने, जो कि हैं सत्ताईस साल के रहने वाले हैं वेस्ट बंगाल के एंड ये एक बैंकर हैं। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो इनका सेटअप है, वैसे डेस्क तो इनकी ठीक ठाक साइज की यहाँ पर जो है देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर इन्होंने आरजीबी स्ट्रिप्स का यूज़ करा हुआ है, जैसे कि मॉनिटर के पीछे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, आरजीबी स्ट्रिप्स है। बाकी जो फर्स्ट लुक में यहाँ पर देख के पता चलता है मतलब ढंग से मैनेज नहीं कर रखा है। वायर भाई कोई कहीं को जा रही है, कोई नॉर्थ जा रही है, कोई वेस्ट जा रही है, कोई साउथ जा रही है, तो बिल्कुल भी भाई ढंग से मैनेज इन्होंने अपने सेटअप को नहीं कर रखा है। बाकी बात करेंगे यार हर चीज़ के बारे में, बट फिलहाल एक काम करते हैं, बात कर लेते हैं इनकी पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं एएमडी की तरफ से ryzen 5 1600 processor, RAM total जो है यहाँ पर आठ जीबी की सिंगल स्टिक यूज़ कर रहे हैं जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। कॉर्सर की वेंजेंस आरजीबी यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। ग्राफिक्स कार्ड है इनके पास एसूस की तरफ से G T X ten fifty T I and cabinet यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं डीप कूल की मैट्रिक्स 55, उस एड्रेसेबल आरजीबी उसका व्हाइट वाला वर्जन जो है कैबिनेट का यहाँ पर यूज कर रहे हैं। बात करें इस पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर यहाँ पर जो एक एओसी का 720p वाला मॉनिटर यूज कर रहे हैं जिसका कि मॉडल नंबर है E nine seven zero S W and keyboard इनके पास रेड गियर के ब्लेज 3, माउस इनके पास ड्रैगन वॉर के E L E G nine, headset इनके पास रेड गियर का डैगर, स्पीकर इनके पास सोनी का H T R T four zero जो कि 5.1 चैनल वाले स्पीकर्स है। बाकी इनके पास माउनो का एक कंडेंसर माइक्रोफोन भी है A U A zero four and Frontech का वेबकैम भी है। बात करें यहाँ पर हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो देखो यार केबल मैनेजमेंट का काम जो है वो इन्होंने डेस्क के ऊपर तो ठीक लगता है देखने में, बट डेस्क के पीछे का जो नज़ारा है ना वो बिल्कुल भी यार अच्छा नहीं है। एक्चुअली क्या है मैं बताता हूँ, जो इनकी जो डेस्क है ना वो पीछे से यहाँ पर ओपन है, ठीक है। ज़्यादातर जितनी भी डेस्क आप लोग देखते हो जो हमारे सेटअप्स के अंदर वो पीछे से ज़्यादातर क्लोज्ड रहती है, कुछ कुछ ओपन भी रहती है, बट ये ओपन वाली है एंड इसके पीछे इनको केबल एक्चुअली में ढंग से मैनेज करनी पड़ेगी, नहीं तो फिर वो ऐसा ही जो मकड़ी का जाला बन गया बिल्कुल वायर्स का, ये ऐसे ही बन जाएगा। तो क्योंकि ये पीछे से खुली हुई है तो एक्चुअली में इनको यार केबल थोड़ी ढंग से मैनेज करनी चाहिए, नहीं तो वो ऐसा ही मेसी सा एक जो है ओवरऑल यहाँ पर लुक निकल करके आएगा। बाकी ओवरऑल थोड़ा सा ध्यान दो भाई, केबल्स को ढंग से मैनेज करो तभी थोड़ा सा यार अच्छा लगेगा देखने में सेटअप। और वहीं अगर हम लोग कैबिनेट के अंदर बात करें तो यहाँ पर जो काम है वो इन्होंने ठीक ठाक यहाँ पर कर रखा है। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यहाँ पर यूज करते हैं लाइव स्ट्रीमिंग करने के लिए, EDITING करने के लिए, gaming करने के लिए। तो देखो भाई उस हिसाब से जैसे अगर ये टेन फिफ्टी टी I use कर रहे हैं, ryzen 5 1600 है, तो gaming जो है इनको यहाँ पर ये ten eighty P low medium settings की जो gaming है वो इनका जो पीसी है वो इनको यहाँ पर आराम से यहाँ पर करा देता होगा। वैसे भी जो ये मॉनिटर यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो सेवन ट्वेंटी पी मॉनिटर यूज़ कर रहे हैं, तो उस हिसाब से थोड़े बहुत और फ्रेम रेट इनको यहाँ पर देखने को मिल जाते होंगे। बाकी बात करें यहाँ पर अगर स्ट्रीमिंग वगैरह के बारे में तो स्ट्रीमिंग देखो एज सच कोई बहुत खतरनाक लेवल की तो यहाँ पर नहीं कर पाते होंगे, बट हाँ कर लेते होंगे, बट डेफिनेटली थोड़े बहुत इश्यूज इनको डेफिनेटली यहाँ पर आते ही होंगे। और EDITING भी करते हैं अपने पीसी के ऊपर, तो टेन एटी पी लेवल तक की EDITING जो है इनका पीसी यहाँ पर काफी बढ़िया तरीके से इनको करा देता होगा। अब बात करें यहाँ पर कुछ सजेशंस के बारे में, तो देखो भाई एक सजेशन तो सबसे पहले यही है कि भाई अपनी केबल मैनेजमेंट पे थोड़ा ध्यान दो। थोड़ा सेटअप में जो ये मेसी सा लुक निकल करके आ रहा है, थोड़ा नीट एंड क्लीन रखो भाई अपने डेस्क को, और थोड़ा सा ये जो केबल्स हैं इसको ढंग से मैनेज करो, तभी तो भाई सेटअप देखने में अच्छा लगेगा, वरना तो फिर भाई अच्छा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है आपका सेटअप देखने में। और जो अगली चीज़ है वो है इनके मॉनिटर के रिगार्डिंग। आपका जो मॉनिटर है सेवन ट्वेंटी पी यहाँ पर यूज़ कर रहे हो, अगर कुछ भी अपग्रेड करने के बारे में सोचो अपने सेटअप के अंदर, देन सबसे पहले अपने मॉनिटर को अपग्रेड करने के बारे में सोचना। एटलीस्ट भाई एक टेन एटी पी सिक्सटी हर्ट्स मॉनिटर ज़रूर लगाने की कोशिश करना। आप लगभग जो वो एलजी वगैरह के आते हैं अच्छे से आईपीएस पैनल वाले, एटलीस्ट भाई वो ज़रूर लगा लेना। सब ठीक है। और एज सच आपको यहाँ पर कुछ भी अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है, एज लॉन्ग एज आपकी जितनी भी नीड्स है वो यहाँ पर फुलफिल हो रही हो। बाकी लाइव स्ट्रीम अगर थोड़ा सा और बेटर करना चाहते हो तो जीपीयू आप थोड़ा सा यहाँ पर अपग्रेड कर सकते हो एंड प्रोसेसर भी आप यहाँ पर अपना अपग्रेड कर सकते हो। बी फोर फिफ्टी मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हो, बायोस अपडेट करके आप अगर कोई लेटेस्ट जेन का अगर आप यहाँ पर सीपीयू यूज़ करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। ठीक है, तो ऑप्शंस मैंने आपको सारे यहाँ पर बता दिए। बाकी thank you so much Kartik Biswas ji अपना सेटअप भेजने के लिए।
तो गाइस I hope की वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम कुछ ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस अपने चैनल के ऊपर लाते रहते हैं। एंड मिलेंगे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।